हाई, वेल्कम तो मैं चनल, इस वीडियो में सॉल्व करेंगे कुछन नमर थ्री तो इस कुछन में क्या कर रहा है, धान से पढ़िएगा तो एक सिलिंडर है और उस सिलिंडर का जो बेस का एरिया दिया हुआ है वो दे दिया है 16 cm2 मता माल यह सिलिंडर है तो इसका जो बेस है यह वाला जो बेस है इसका एरिया दिया है कितना इसकी एरिया दिया है 616 cm2 कर रहा है कि and its height is 25 cm और इसका जो height है वो कितना है 25 cm है क्या से यहां तक तो पूछ रहा है कि find the volume अब दो सिलिंडर अब इसका volume पूछ रहा है तो दीक है volume निकालने के लिए आपको जानते है formula क्या होता है pi r square h तो पाई r square h है तो उसमें से क्या निकालना पड़ेगा आपको pi square है तो r radius निकलना पड़ेगा और height निकलना होगा ठीक है तो radius और height height पता है आपको यहाँ पर 25 cm लेकिन आपको radius नहीं पता तो radius को find करना पड़ेगा अलग तरीके से है कि नहीं? तो radius को find करने के लिए जो यहाँ पर पहले पहले दिया हुआ है कि base of area of the base solution since the away area of the base of the right circular cylinder right circular cylinder यह आपका दिया ओए 616 cm2 हम जानते हैं कि जो base होता है वो circular होता है तो circular होता है तो circular region का जो area होता है वो आप देते हैं pi r square से तो pi r square is equal to 616 cm2 right अब यहाँ पर pi की value यह दी नहीं दिया equation में तो आपको 22 by 7 यूज करना है into r जो radius है वो तो निकालना ही आपको तो ऐसे r रहे हैं 616 cm2 हो गया अब यहाँ पर unit को आप मतलब drop कर सकते हैं कुछ ज़र के लिए और last में आपका जो unit आएगा वो रख देंगे हमें निकालना है r square तो r square क्या हो जाएगा पहले आपको 11 सेख़़ आना चाहिए तो 11 2 जा 22 11 5 जा 55 6 बचा क्योंकि 61 है तो 11 6 जा 66 दूसे कटेगा 202 और यह कटेगा था 22 जा 4 और 116 और 28 जा 16 तो finally आजाएगा 28 multiplied by 7 यह हो जाएगा r square is value 28 को लिए सकते हैं आप 7 into 4 तो खेर हमें r की value निकालनी है तो हम यहाँ पर r square is value faces के लिए आपर 28 into 7 हमें निकालना है r की value तो बोच sides में क्या करेंगे square root ले लेंगे तो taking both sides taking square root on both sides we will get r is equal to under root of 28 into 7 देखे हमें साथ जो radius होती है वो positive होती है इसलिए हमने यहाँ पर negative नहीं किया देखे यहाँ पर concept क्या होता है यदि आप square root लेता है तो होता क्या है समाली जब मैं यहाँ पर लिखता हूँ x square is equal to a यदि आप both sides में आप square root लेते हैं तो ऐसे हो जाएगा square root of x square is equal to square root of a यदि आप ऐसा करते हैं तो जब यह बाहर निकलेगा x तो यह root a के बरावर नहीं होगा बलकि plus minus root a के बरावर होता है हमें आप जो concept पढ़ेंगे 11 में mathematics में जो actual mathematics होती है तो इसमें आप ऐसे पढ़ेंगे अंदर plus minus होता है root a लेकिन यहाँ पर देखें 2 into 2 into 7 पहले से है यहाँ देखिए दो दो का पेर बनाते हैं तो 7 बाहर निकलेगा into यहाँ से 2 पेर का 2 निकलेगा एक तो 7 तो 14 मतलब कि आपका आगया 17 40 cm यह आगया radius अब आप निकाल सकते हैं volume of the cylinder तो यह लिखना है पड़ेगा so volume of the cylinder is called to pi r square h pi r square h means area of the base into height ठीक है तो pi की वेलू होती है 22 by 7 multiplied by r square means 14 का square multiplied by h h means 25 cm यहाँ सब देखें अभी अचा 7 समर्द कर रहा है sorry यहाँ कटाना नहीं अभी अब यहाँ पर क्या कर लिजे 23 by 7 multiplied by 14 को break कर लिजे 14 square को लिजे 14 into 14 multiplied by 25 7 by 7 7 to 14 हो जाएगा अब यहाँ multiply कर सकते हैं तो हम कैसे multiply करेंगे आपको सोचना होगा कैसे multiply करना है देखें यहाँ पर यदि आप यह करते हैं डिरेटली कर जिए क्या दिकाते हैं यहाँ जागा 44 टुट टू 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 जा 44 हो जाएगा multiplied by 25 से 14 में कर लिजे 25 फोर जा 100 होता है कि 0 10 carry over and 25 25 और 10 35 तो यह हो जाएगा 350 अब है अब हमड़ रप्लाइ कर लेंगे तो हमारा जाएगा क्या 44 में कर लेता है थर्टी फाइव से तो यह हो जाएगा 5 फोर ट्वेंटी का 0 to carry over फिर हो जाएगा एसे से कर ये तो 5 फोर ट्वेंटी अन फोर्टी ट्वेंटी और 12 12, 32, 32 and 2, 34, 34 का 4 हो जागा, 3 कर यहां पर, अब यहां पर SSM प्लाइ कर लिजे, 4 ती जा 12, 12 and 3, 12 and 3, 15 हो जाएगा, मतलब इतना आएगा, तो यह हो जागा, 1540 और एक और 0 यहां पर है, तो इतना हो जागा, 15400 cm3, this will be the volume of the required cylinder, sorry, the given cylinder, okay, thank you so much for watching, bye